किस किस ने खाई है ये पहाड़ी दाल? यह है गहत की दाल जो बहुत ही पौष्टिक होती है। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने गहत की दाल को अच्छे से उबाल करके रख लिया है और मैं इसको करछी से प्रेस करूँगी और इसके बाद मैं कढ़ाई को गैस पे रखूँगी और उसमें मैं डालूँगी सरसों का तेल। सरसों का तेल डालने के बाद उसमें तड़के के लिए जीरा डालेंगे। जीरा चटकने के बाद इसमें हम डालेंगे फ़रन और हींग। गहत की दाल बहुत ही पौष्टिक होती है, जिसको हम कुल्थी की दाल भी कहते हैं। तो इसके लिए इस यहाँ पे मैंने डाले हैं लहसुन छोटे छोटे पीस में काट करके और लहसुन को थोड़ी देर पकने के बाद यहाँ पे मैं डालूँगी अब प्याज। प्याज को अच्छी तरह भूनने के बाद यहाँ पर हम प्याज को पहले अच्छी तरह भून लेंगे। जब प्याज भुन जाएँगे तो फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी। ये बहुत ही सिंपल दाल होती है, इसको किसी भी प्रकार से बना सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी होती है। और इसके बाद मैंने यहाँ पे डाल दिया है टमाटर। ये देसी टमाटर है जो इसलिए मैंने एक बड़ा टमाटर डाला है यहाँ पे। इसके बाद हम टमाटर गलाने के लिए हम इसमें डालेंगे नमक। नमक डालने के बाद अब मैं इसमें डालूँगी धनिया, लाल मिर्च और हल्दी पाउडर। इन सबको बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है जब तक कि टमाटर गल न जाए और तेल जब तक ये छोड़ न दे मसाले। इसमें मैंने थोड़े से गरम मसाले डाल दिए हैं। ये बहुत ही सिंपल दाल होती है, इसको हम केवल सर्दियों के मौसम में ही खाते हैं क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है। इसकी कई कई रेसिपी होती है जिसको मैं आगे आगे बताती जाऊँगी कि गहत की दाल को हम किस प्रकार बना सकते हैं, गहत का फाणू, गहत की बड़ी। तो इसके लिए आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दिए और इसके साथ ही लाइक और शेयर ज़रूर करें। मसाले अच्छे से पकने के बाद हम थोड़ी देर पकने के बाद इसमें अब डाल देंगे दाल। इस दाल का अपना अलग ही कलर होता है, इसमें हल्दी का कलर नहीं आता है, ये लाल कल, लाल दाल होती है और ये बहुत ही अच्छी होती है खाने के लिए। आप इसको एक बार खूब सारा उबाल करके फ्रिज में भी स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पे दाल में मैंने डाल दी कढ़ाई में और अब मैं इसमें डालूँगी पानी और इसको बहुत अच्छे से पकने देंगे। इसमें यहाँ पे मैंने गर्म पानी का यूज़ किया है।
इसके बाद हम दाल को हम खूब अच्छे से उबाल दे, देंगे और साथ ही में हम यहाँ पे चावल बनाएँगे। इसको आप रोटी के साथ भी खा सकते हैं और चावल के साथ भी। ये बहुत ही स्वादिष्ट होती है खाने में। तो हमारी दाल अच्छे से खौल चुकी है और अब हम इसको खूब देर तक ऐसे ही पकाते रहेंगे जब तक ये झाग मिट ना जाए। फ्रेंड्स, ये दाल बहुत ही अच्छी होती है। इस, इसको खाने से पथरी का रोग भी ठीक हो जाता है क्योंकि ये बहुत ही गर्म होती है, इसलिए ज़्यादातर लोग इसको ठंडियों में ही खाते हैं। और यहाँ पर मेरी दाल अब बन के तैयार हो चुकी है और इसके साथ ही मैंने बनाया है चावल। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। हम इसको चावल के साथ खाएंगे। ये देखिए दाल बहुत ही अच्छी बन के तैयार हुई है और इसके साथ में मैंने यहाँ पे संतरा काट के रखा हुआ है और चावल के साथ परोसा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। Thanks for watching.